हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CIVILS EDUCATION में। टेस्ट नंबर टू कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। दस क्वेश्चन कर लिए थे पहले पार्ट में, ग्यारह से शुरू करना है। चूँकि कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है इसलिए थोड़ा समय लग रहा है, फैक्चुअल होता तो मैं थोड़ा जल्दी जल्दी कर भी देता। कोई नहीं, आप लोग देखिए, आपको हेल्प बहुत मिलेगी। समय मिलेगा तो ज़रूर देख लेना। चलिए शुरू करते हैं। अब इसको आप फटाफट कर लेंगे। निम्नलिखित कथनों पर मूल अधिकारों के संदर्भ में बताना है। कुछ मूल अधिकार केवल नागरिकों को प्राप्त है, ये तो बिल्कुल सही है। और ऐसे कौन से आर्टिकल है? पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस और तीस, तो ये सही लिखा है। दूसरा पॉइंट है, सभी मूल अधिकार विधायिका के मनमाने कानून के खिलाफ हैं। बिल्कुल ये भी सही है। अगर मनमाना करेगी विधायिका तो जुडिशरी है ना, जुडिशरी उसके लिए बैठी है, जुडिशरी अपहोल्ड कराएगी फंडामेंटल राइट को। आर्टिकल बत्तीस और आर्टिकल दो सौ छब्बीस किस लिए हैं? इसीलिए तो है। तो ये पॉइंट भी सही है। तीसरा पॉइंट, उनमें से कुछ निजी व्यक्तियों की कार्रवाई के खिलाफ उपलब्ध है, तो बिल्कुल सही है। ऐसा थोड़ी ना है कि सिर्फ सरकारी व्यक्तियों के लिए ही है, ये तो ये करेक्ट है। चौथा पॉइंट है, यह सभी, यह सभी का मतलब सारे फंडामेंटल राइट नेचर में स्थायी और अनुल्लंघनीय है। अनुल्लंघनीय का मतलब जिनका वायलेशन किया ही नहीं जा सकता, तो ऐसा तो नहीं है, स्थायी भी नहीं है। इसका मतलब समझ रहे हैं, ट्वेंटी वन ही जोड़े तो हो आप, राइट टू प्रॉपर्टी हटाए तो हो आप, तो कहाँ स्थायी है? मतलब चेंज हो सकते हैं, लेकिन उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट की जरूरत पड़ती है। ऐसा नहीं है कि आप साधारण विधेयक से ये सब चेंज कर डालो। और अनुल्लंघनीय का मतलब उल्लंघन भी किया जा सकता है, जैसे हमने पढ़ा है रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगा सकती है ना सरकार आपके फंडामेंटल राइट पर, बिल्कुल लगा सकती है। और वैसे भी एब्सोल्यूट नेचर में दिए नहीं गए हैं तो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस तो ऑलरेडी है ही। तो ये पॉइंट गलत है, ना तो वो स्थायी है ना ही अनुल्लंघनीय है। क्लियर है? यहाँ पे सही बताना था, वन टू थ्री सही हो जाएगा, वन टू थ्री ये पॉइंट करेक्ट हो जाएगा। चलिए बाहर आ जाइए जल्दी से। निम्नलिखित में से कौन से कार्य करने की शक्ति राज्य विधानमंडल को है? ये पूछ रहे हैं कि स्टेट लेजिस्लेचर के पास कौन कौन सी शक्तियाँ हैं। तो यहाँ पे हम लोग देख ले रहे हैं कि संसद के पास कौन सी शक्ति हैं और स्टेट लेजिस्लेचर के पास कौन सी शक्तियाँ हैं। आसान सा क्वेश्चन है, अस्पृश्यता के आचरण के लिए दंड निर्धारित करने संबंधी कानून बनाना। आर्टिकल सत्रह देख रहे हैं, अनटचेबिलिटी, एबोल्यूशन ऑफ अनटचेबिलिटी, संसद को ही यहाँ पे पूरा अधिकार है इस पर कानून बनाने का। क्लियर? राज्य विधानमंडलों को नहीं है, तो पहला तो गलत हो जाएगा। दूसरा पॉइंट है, किसी राज्य प्राधिकरण में किसी रोजगार या नियुक्ति हेतु निवास की शर्त संबंधी कानून बनाना। आप UPPCS का एग्जाम देते हैं तो UPPCS में क्या जरूरी है यूपी से ही लड़के बैठे हैं? यूपी का निवासी भी इस एग्जाम को देता है और महाराष्ट्र का भी दे सकता है, एमपी का भी दे सकता है, छत्तीसगढ़ का भी दे सकता है, कोई भी स्टेट का दे सकता है। राज्य विधानमंडल को ये शक्ति नहीं दी है कि वो ऐसा कानून बना दे और बोल दे कि UPPCS एग्जाम सिर्फ और सिर्फ यूपी वाले ही देंगे, मध्य प्रदेश वाले नहीं देंगे। इतना नहीं कर पाएगी, इतनी शक्ति राज्य विधानमंडल में नहीं है। वो कुछ कंडीशन, कुछ शर्तें जरूर रख देगी, लेकिन पूरी तरीके से दूसरे स्टेट के कैंडिडेट को डिबार नहीं कर सकती। इस तरह का कानून संसद ही बना सकती है, राज्य विधानमंडल नहीं। तो ये भी गलत है।
तीसरा पॉइंट है मानव तस्करी के लिए पनिशमेंट निश्चित करना, तो ये भी संसद की होल पावर है। क्लियर है? तो ये भी गलत है। राज्य विधानमंडल के पास तीनों में से कोई भी शक्ति नहीं है, तो यहाँ पे आंसर डी ऑप्शन हो जाएगा। समझ आया? आ जाओ तेरह करो तब जल्दी से। तेरह में पूछा गया कि किन अधिकारों को आर्टिकल 21 के तहत मौलिक अधिकारों के रूप में स्वीकार किया गया है। देखिए आर्टिकल 21 अपने आप में बहुत बड़ा आर्टिकल है। बी आर एक्ट में तो आपको कुछ ही बातें मिलेंगी, ठीक है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने मूल ढांचे के अंदर आर्टिकल 21 में बहुत सारी बातें जोड़ दी हैं। जैसे हम एग्जाम्पल लें स्वच्छ हवा का, आपको स्वच्छ हवा लेने का पूरा अधिकार है क्योंकि इसका सीधा सीधा संबंध जीने से है। आप स्वच्छ हवा नहीं लेंगे तो आप जल्दी मर जाएंगे। तो ये आर्टिकल राइट टू लाइफ है, लेकिन आपको ये वाला प्रोविजन आर्टिकल 21 में लिखा हुआ नहीं मिलेगा, बी आर एक्ट में नहीं लिखा है, ये सुप्रीम कोर्ट ने मूल ढांचे के अंतर्गत जोड़ा है। जैसे स्वच्छ वातावरण में रहने का अधिकार, खाना खाने का अधिकार, हथकड़ी ना लगने का अधिकार। जैसे पहले कैदियों को हथकड़ी पहनाई जाती थी, पाँव में भी और हाथों में भी, अब वैसा सीन नहीं है। जैसे आप आर्टिकल 21 देखिए, इसमें तो बस इतना ही लिखा है, no person shall be deprived of his life और personal liberty except according to procedure establish by law. यानी कोई भी व्यक्ति, देखो यहाँ पे पर्सन लिखा हुआ है, यानी ये दोनों के लिए है, सिटीजन के लिए भी है, नॉन सिटीजन के लिए भी है। कोई भी व्यक्ति उसकी लाइफ और व्यक्तिगत स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पे तो सिर्फ इतनी सी बात लिखी है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस आर्टिकल को एक्सपेंड कर दिया, मूल ढांचे के अंतर्गत बहुत सारी बातें जोड़ देंगी, ठीक है। जैसे पहला पॉइंट है लाइवलीहुड का अधिकार, बिल्कुल करेक्ट है, ये बिल्कुल इक्कीस के अंतर्गत आ जाएगा। निजता का अधिकार वेरी इंपॉर्टेंट, ये लेटेस्ट ऐड हुआ है, ठीक है, तो ये भी 21 के अंतर्गत आता है। तीसरा पॉइंट है प्रतिष्ठा का अधिकार, तो जीने के अधिकार में प्रतिष्ठा का अधिकार भी शामिल है, तो तीसरा पॉइंट भी करेक्ट है, 21 के अंतर्गत आता है। और क्या पॉइंट है? चौथा पॉइंट है सतत विकास का अधिकार, बिल्कुल सतत विकास का अधिकार भी ये मूल ढांचे के अंतर्गत जोड़ा गया है। सतत विकास करोगे तभी तो अगली पीढ़ी जी पाएगी, सतत विकास नहीं होगा तो तुम तो जी ले जाओगे, अगली पीढ़ी नहीं जी पाएगी, तो अल्टीमेटली उनके राइट टू लाइफ का हनन हो जाएगा, एक्सप्लॉयटेशन हो जाएगा। पांचवा पॉइंट है विदेश यात्रा का अधिकार, इसमें थोड़ा सा अलर्ट रहना, इसको आर्टिकल 19 मत समझ लेना, ठीक है, ये 21 में ही है, विदेश यात्रा का अधिकार 21 में है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको सेपरेटली यूपीपीसीएस ने कई बार पूछा है, ठीक। तो यहाँ पर सभी हो जाएगा जो 21 के दायरे में आते हैं। आ जाइए आगे, चलिए 14 देखिए, संविधान के निम्नलिखित में से किस प्रावधान का भारत में पशु अधिकारों पर प्रभाव है? आर्टिकल 48 याद आ रहा, हम लोगों ने वहाँ पे पढ़ा था, यहाँ पे प्रोविजन किए गए हैं एनिमल हस्बेंड्री के, पशुपालन के।
और आर्टिकल 48 क्या है? ये डीपीएसपी है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व है। तो एक पॉइंट तो आपको पता चल गया कि डीपीएसपी में पशु अधिकारों की बात की गई है। आपने फंडामेंटल ड्यूटीज़ भी पढ़ के रखी हैं, 51 ए पूरा पढ़ के रखा है। 51 ए में कितने फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं? टोटल 11 है। हम लोगों ने 11 पढ़ी थी, जिसमें से 10 पहले थी और ग्यारहवीं बाद में ऐड हुई थी। और इस ग्यारहवीं में क्या था? इसमें गार्जियन या पेरेंट्स अपने बच्चों को पढ़ाने का अवसर प्रदान करेंगे, शिक्षा का अवसर प्रदान करेंगे, ऐसा ग्यारह में लिखा है फंडामेंटल ड्यूटी में। और इसी फंडामेंटल ड्यूटीज़ में सातवें या आठवें नंबर की है, मुझे एग्जैक्ट नंबर नहीं याद आ रहा, उसमें भी पशु अधिकारों की बात की गई है। उसमें लिखा गया है कि ये हम लोगों की ड्यूटी है कि हम लोग वन की सुरक्षा करें, झीलों की सुरक्षा करें, नदियों की सुरक्षा करें और साथ-साथ वन्य जीवों की भी सुरक्षा करें, उनके नेचुरल एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करें। तो मौलिक कर्तव्य भी बोलता है पशु अधिकारों के बारे में। आपने जल्लीकट्टू वाला मैटर पढ़ा होगा, उसमें सुप्रीम कोर्ट का क्या वर्डिक्ट आया था? सुप्रीम कोर्ट ने उसमें बोला था कि जानवर जीवन सहित जीवन के सभी रूपों के लिए ज़रूरी है और उन सभी जीवन रूपों में एक जीवन रूप मानव जीवन रूप भी है। तो फंडामेंटल राइट भी कहीं ना कहीं पशु अधिकारों से जुड़ा हुआ है। और लास्ट वाला पॉइंट है सेवेंथ शेड्यूल। इसको तो आप कॉमन सेंस से भी लगा लेंगे, क्योंकि आपको पता है यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सेपरेशन ऑफ पावर है, यानी यूनियन लिस्ट है, यहाँ पे स्टेट लिस्ट है, यहाँ पे कॉन्करेंट लिस्ट है। और स्टेट लिस्ट में ऐसा हो सकता है कि पशु वाला कोई सब्जेक्ट ना हो, बिल्कुल होगा। राज्य सरकार को जानवरों के प्रबंधन के लिए कानून बनाने का अधिकार दिया गया होगा ना, बिल्कुल दिया होगा। तो ये भी पशु अधिकारों से संबंधित है। तो यहाँ पे हम लोगों ने चारों को देख लिया। क्लियर है, समझ आया? तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे उपरोक्त सभी हो जाएगा। पंद्रहवें क्वेश्चन में आर्टिकल 29 के बारे में पूछा गया। इसको पहले हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन में देख लेते हैं, क्योंकि वहाँ पे एक शब्द समझाना बहुत ज़रूरी है। देखिए यहाँ पे सिनॉप्सिस क्या लिखी है आर्टिकल 29 की, protection of interest of minority, यानी यहाँ पे अल्पसंख्यक शब्द का उपयोग किया गया, यूज किया गया। क्लियर है? लेकिन 29 वन पढ़िए आप, सब क्लोज पढ़िए, any section of the citizen, यहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ पे any section of the citizen लिखा है। इसी शब्द को सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि एनी सेक्शन ऑफ सिटीजन्स में सिर्फ अल्पसंख्यक नहीं आते हैं, अल्पसंख्यक के साथ साथ बहुसंख्यक भी आएंगे। क्लियर है, बहुसंख्यक भी आएंगे। और आर्टिकल 29 बोल क्या रहा, आर्टिकल 29 कह रहा है कि भारत में किसी भी हिस्से में यदि कोई नागरिक रह रहा है तो उसे अपनी एक अलग भाषा, लिपि, संस्कृति को कंजर्व करने का पूरा अधिकार है। अब आप 29 सब क्लॉज 2 पढ़िए। सब क्लॉज 2 शब्दों पर बिल्कुल ध्यान रखना। यहाँ पे लिखा है no citizen shall be denied admission. Admission वाली बात है, यानी ये एजुकेशनल राइट है ना, इसलिए एडमिशन वाली बात हो रही है, प्रवेश की बात हो रही है, इनटू एनी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन। इन्होंने ग्राउंड भी बताया है कि स्टेट सिर्फ किस आधार पर वंचित नहीं कर सकती, तो वो आधार दिया है रिलीजियन, रेस, कास्ट, लैंग्वेज। लेकिन जो क्वेश्चन में लिखा है, क्वेश्चन में क्वेश्चन में रिलीजन, रेस, कास्ट, लैंग्वेज के साथ साथ एक शब्द और लिखा है, birth of place, birth of place. लेकिन आपको आर्टिकल 29 सब क्लॉज 2 में बर्थ ऑफ प्लेस नहीं दिख रहा है लिखा हुआ। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका दूसरा मतलब ये भी है कि राज्य सरकारें बर्थ ऑफ प्लेस के ग्राउंड पे डिस्क्रिमिनेशन कर भी सकती हैं। तो यहाँ पे स्टेट थोड़ा पावरफुल आपको दिखाई दे रहा होगा। अब पढ़िए सेकंड पॉइंट, ये 29 सब क्लॉज 2 ही लिखा है, ठीक। देखिए यहाँ पे जन्म स्थान के आधार का प्रोविजन भी लिखा हुआ है, तो ऐसा हम लोगों ने नहीं देखा ना अभी 29 2 में, इस शब्द को नहीं लिखा गया है, यानी स्टेट जन्म स्थान के आधार पर डिस्क्रिमिनेशन कर सकती है। भेदभाव किन आधारों पर नहीं करेगी? प्रवेश से वंचित किस आधारों पर नहीं करेगी? सिर्फ और सिर्फ वंश, धर्म, जाति और लिंग आधार पर। जन्म स्थान के आधार पर प्रवेश से वंचित कर सकती है स्टेट, ऐसा आर्टिकल 29 सब क्लॉज 2 बोलता है। क्लियर है, समझ में आया? चलिए फिर तो यहाँ पर दूसरा गलत हो गया, केवल एक सही है, केवल एक सही है। आ जाओ 16 पे आ जाइए। 16 में आर्टिकल 32, आर्टिकल 32 में हम लोग रिट्स पढ़ते हैं और इसको हम लोगों ने अच्छी तरीके से सीख लिया। हम लोगों ने अभी दो रिटों पर चर्चा की थी, सर्सियोररी और प्रोहिबिशन, वो आप लोग अच्छे से सीख लिए थे, जिसमें एक में डिसीजन हो जाता है, एक में डिसीजन नहीं हो पाता है, उससे पहले ही रोक लेना, वो सर्सियोररी और प्रोहिबिशन रिट है। यहाँ पे बाकी रिटों के बारे में पूछा गया है। पहला रिट है यहाँ पे हैबियस कॉर्पस। हैबियस कॉर्पस का मतलब आप लोग जानते हैं सा शरीर, सा शरीर यानी शरीर को प्रस्तुत करना। अब यहाँ पे आर्टिकल 32 के तहत बताना है तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट रिट जारी करेगा। किसको रिट जारी करेगा? जिसने आपके शरीर को कब्जे में ले लिया है। और शरीर को कब्जे में कौन लेता है भाई? पुलिस ही लेती है ना, पुलिस ही पकड़ के ले जाती है, धर के ले जाती है। Supreme court department of police को रिट जारी करेगी, यानी एक ऑर्डर पारित करेगी। किसको करेगी? डिपार्टमेंट ऑफ पुलिस को, सीधे बोले तो डीजीपी को, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस को। अब डीजीपी फिर आगे कन्वे कर देंगे उस ऑर्डर को, जहाँ पे भी जिस थाने में भी कोई व्यक्ति बंदी बनाया गया होगा। अब यहाँ पे ये क्वेश्चन नहीं आना चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट डीजीपी को क्यों पकड़ रहा है, डीजीपी ने थोड़ी ना बंदी किया था, वो तो किसी दरोगा ने पकड़ा होगा किसी थाने पे। तो सुप्रीम कोर्ट सीधे थाना प्रभारी को नहीं रिट जारी करेगा, वो सीधा डीजीपी के कान पकड़ेगा, बाकी के काम फिर डीजीपी साहब करेंगे नीचे लेवल के। तो समझ में आया ये रिट किसको जारी की जा रही है? लेकिन यहाँ पे क्या लिखा है? यहाँ पे तो यह लिखा है कि यह रिट किसी वरिष्ठ न्यायालय द्वारा किसी अधीनस्थ न्यायालय, ऐसा थोड़ी ना है। ये तो यहाँ पे सर्सियोररी या प्रोहिबिशन की बात यहाँ पे कर रहे हैं, तो ये गलत मैच है। सेकंड पॉइंट है परमादेश। परमादेश यानी मैंडमस। परमादेश सरकारी अधिकारियों को जारी किए जाते हैं। सरकारी अधिकारियों को न्यायपालिका आदेशित करती है कि भैया जो तुम्हारा काम है तुम वही करो, आप अपने अधिकार क्षेत्र से आगे जाके काम ना करें, ऐसा परमादेश में रहता है। जैसे मैं आपको प्रैक्टिकल एग्जांपल दे रहा हूँ, देखिए डिस्ट्रिक्ट लेवल में आप किसको देखते हैं? आप डीएम को देखते हैं, आप एसडीएम को देखते हैं, 2 3 4 5 जो भी जितने भी रहते हैं, जितने ब्लॉक रहते हैं, जितनी तहसील रहती है, आप तहसीलदार देखते हैं, आप नायब तहसीलदार देखते हैं, आप आरआई देखते हैं, रेवेन्यू इंस्पेक्टर, उसके बाद आप फिर लेखपाल देखते हैं, ठीक है।
और सबके काम डिवाइडेड रहते हैं, तहसीलदार के अलग काम है, एसडीएम के अलग काम है। जैसे कभी कभी तहसीलदार साहब चौड़ में आ जाते हैं और तहसीलदार साहब एसडीएम साहब का काम कर डालते हैं, मोहर लगा देते हैं, हस्ताक्षर कर देते हैं, इसी कागज़ पे उन्होंने सिग्नेचर कर दिए। अब मान लो यही काम किसी बौद्धिक प्राणी को पता चल गया, उस बौद्धिक प्राणी ने इनके काम को चैलेंज कर दिया कि भैया ये आपके दायरे में आता ही नहीं था और आपने ऐसा काम क्यों कर दिया। उसने कोर्ट में जाके अपील कर दी। फिर जुडिशरी किनको पकड़ेगा? इनको पकड़ेगा, तहसीलदार साहब को, कि भैया ये क्या कर डाले हो, इनको जाएगा परमादेश। समझ में आया? तो फिर इनकी होती है पेशी, ठीक है, इनको कोर्ट में आके जवाब देना पड़ता है जज को। अगर एक्सप्लेनेशन रिलायबल रहा तब तो ठीक है, और आपका जवाब, आपका एक्सप्लेनेशन रिलायबल नहीं रहेगा, सेटिस्फैक्ट्री नहीं रहेगा, तो चार्जशीट खुद जज साहब बना देते हैं और हो जाएगी सज़ा। तो यहाँ पे जो लिखा है सही लिखा है, आधिकारिक कर्तव्यों का पालन करने का आदेश। अब आपको समझ में आ गया ना। चलिए, उत्प्रेषण आपने सीख लिया था, तो ये तो गलत मैच है, इसको हम लोगों ने पुराने क्वेश्चन में अच्छे से समझा था, तो यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे, ये गलत मैच है। चौथा पॉइंट है अधिकार परीक्षा, यानी क्यू वारंटो। क्यू वारंटो में ये देखा जाता है कि आप जिस ऑफिस में बैठे हो, आप उस ऑफिस में बैठने के लिए ऑथराइज हो कि नहीं ऑथराइज हो, यानी यहाँ पे वैलिडिटी जांच की जाती है। क्लियर है? तो ये सही मैच है। तो यहाँ पे सही कौन कौन से मैच है? यहाँ पे दूसरा भी सही था और चौथा सही था, सही बताना था तो दूसरा और चौथा सही हो जाएगा। समझ आया? डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सत्रहवां देखिए, यहाँ पे संविधान के तहत मौलिक अधिकारों के अपवाद के बारे में बताना है। देखो आपने राइट टू प्रॉपर्टी पढ़ा था, ये पहले फंडामेंटल राइट था, अब लीगल राइट हो गया जो तीन सौ ए में शिफ्ट कर दिया गया। आर्टिकल इकतीस ए बहुत पावरफुल टूल है स्टेट के लिए, राज्यों के लिए, सरकारों के लिए, ठीक, क्योंकि इसको वरीयता दी गई है। आर्टिकल चौदह और उन्नीस पे वरीयता दी गई है। इसका मतलब यह है कि अगर किसी व्यक्ति का फंडामेंटल राइट एक्सप्लॉइट हो रहा होगा चौदह और उन्नीस के तहत, यानी यहाँ पे आपको सीख लेना है आर्टिकल थर्टी वन ए बड़ा है आर्टिकल चौदह और उन्नीस से, इसका मतलब यही है। अगर विधायिका इकतीस ए के तहत कोई कानून बना रही है और उस कानून से किसी व्यक्ति का चौदह और उन्नीस वायलेट होता है, चौदह और उन्नीस का उल्लंघन होता है, तो इकतीस ए को वरीयता दी जाएगी। तभी तो इसको लिख रहे हैं ना, मौलिक अधिकार के अपवाद। ये आर्टिकल एक्विजिशन से रिलेटेड है। जैसे हम बात करें स्टेट गवर्नमेंट को एक हाईवे बनाना है, हाईवे का यूज किसके लिए है? पब्लिक के लिए, पब्लिक वेलफेयर के लिए बना रही है हाईवे। और जिस जगह से हाईवे निकल रहा वो जगह किसान की है, ठीक है, किसान की है, किसानों की है। तो गवर्नमेंट क्या करेगी, स्टेट गवर्नमेंट क्या करेगी? स्टेट गवर्नमेंट तो उनको मुआवजा देगी। मान लो किसानों ने मुआवजा लेने से इनकार कर दिया, किसान बोले हमें ज़मीन बेचना ही नहीं है, तो किसान ऐसा नहीं कर सकते। किसान आर्टिकल चौदह और उन्नीस के तहत चैलेंज नहीं कर सकते स्टेट को, स्टेट को चैलेंज नहीं कर सकते, क्योंकि स्टेट जो काम कर रही है ये पब्लिक वेलफेयर के लिए काम कर रही है, इसका दायरा बहुत बड़ा है। तो यहाँ पे इकतीस ए हावी हो जाएगा, यहाँ पे इकतीस ए हावी हो जाएगा चौदह और उन्नीस पर।
इन्हीं सभी से संबंधित प्रोविजन आर्टिकल इकतीस ए में है। क्लियर है, आप समझ में आया? और चैलेंजेबल नहीं होगा तो जुडिशियल रिव्यू भी नहीं हो पाएगा, है ना, न्यायिक समीक्षा भी नहीं हो पाएगी। अगर न्यायिक समीक्षा करानी है तो पहले प्रेसिडेंट से सहमति लेनी पड़ती है। इस तरह के प्रोविजन है। मतलब इकतीस ए में स्टेट को बहुत पावरफुल बनाया गया। और ये वही स्टेट है जो हम लोगों ने स्टेट की परिभाषा समझी थी, कौन कौन सी बॉडी आती है वही स्टेट है, ठीक। तो यहाँ पर राज्य सरकार भी हो सकती है, केंद्र सरकार भी हो सकती है, ग्राम पंचायत भी हो सकती है, नगर पालिका भी हो सकती है। चलिए अब पढ़ लीजिए। आर्टिकल इकतीस ए इस तरह के कानून के लिए न्यायिक समीक्षा से मुक्त होने के लिए राष्ट्रपति के विचार और सहमति की आवश्यकता होती है। हम लोगों ने यहाँ पर पूरी कहानी सीख ली, ये बिल्कुल करेक्ट लिखा है। चलिए इसका दूसरा पॉइंट क्या है? दूसरा पॉइंट है दूसरा पॉइंट है यदि राज्य किसी व्यक्ति द्वारा उसकी व्यक्तिगत खेती, जमीन की बात कर रहे हैं, वैधानिक सीमा के भीतर भूमि का अधिग्रहण करता है तो मुआवजा बाजार मूल्य के बराबर होना चाहिए। बिल्कुल राज्य सरकार जो मुआवजा देती है किसान को, मतलब जिसकी भी ज़मीन होगी ब्रिज के नीचे, एक एग्जाम्पल के तौर पर, तो जो मुआवजा दिया जाएगा वो बाजार मूल्य के बराबर होगा या फिर ज़्यादा होगा, कम नहीं होगा। तो यहाँ पे बराबर लिखा है तो ये भी सही है, ज़्यादा लिखा होता तब भी सही हो जाता, यदि कम लिखा होता तो गलत हो जाता पॉइंट। पॉइंट नंबर टू सही है, तो यहाँ पे दोनों सही हो जाएंगे। क्लियर है, समझ में आया? आइए अठारहवां देखिए। अठारहवें क्वेश्चन में आर्टिकल पच्चीस के बारे में पूछा है। आर्टिकल पच्चीस आपने एक बार पढ़ लिया है, आपने उस टाइम ये पढ़ा था कि आपको क्या क्या दिया जा रहा है, आपकी कौन कौन सी स्वतंत्रता है, आपने रिस्ट्रिक्शंस नहीं देखे थे। इस क्वेश्चन में रिस्ट्रिक्शंस पूछे गए हैं कि आर्टिकल पच्चीस के तहत कुछ रिस्ट्रिक्शंस भी आप पे लगाया जा सकता है और वो निर्बंधन, वो रिस्ट्रिक्शंस किन आधारों पर लगाए जा सकते हैं, यही पूछा गया है क्वेश्चन में। तो चलिए पहला पढ़िए। केवल नैतिकता स्वास्थ्य के आधार पर सार्वजनिक व्यवस्था को बनाए रखने के लिए, पब्लिक ऑर्डर के लिए, सोशल ऑर्डर बनाए रखने के लिए अभ्यास करने, प्रचार करने के अधिकार को प्रतिबंधित किया जा सकता है। ठीक है, यानी सार्वजनिक व्यवस्था का यदि प्रश्न आएगा, सोशल ऑर्डर का यदि क्वेश्चन आएगा, तब आपकी धर्म की स्वतंत्रता को निर्बंधित किया जा सकता है। सेकंड वन पढ़िए। एक धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्र यानी सेकुलर डेमोक्रेसी की बात कर रहे हैं, होने के नाते राज्य धार्मिक अभ्यास से जुड़ी किसी भी आर्थिक, वित्तीय और राजनीतिक गतिविधि को रेगुलेट या फिर रिस्ट्रिक्ट करने से प्रतिबंधित है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे हम लोगों को पता है कि इंडिया में जो इंडियन कल्चर है, इंडियन पॉलिटिक्स है, इंडियन पॉलिटिक्स में राज्य और धर्म का बिलगाव नहीं है, अलगाव नहीं है, ये एक साथ चलने वाली चीज़ें हैं। राज्य धर्मों को प्रोग्रेसिव बनाने के लिए काम कर सकती है, ये सब हम लोगों ने सीखा। तो आपको पता है राज्यों को धर्मों से संबंधित नियमों को, कानूनों को रेगुलेट करने के लिए प्रतिबंधित नहीं किया गया है, उनको अनुमति है। ठीक है, तो यहाँ पे गलत लिखा है। थर्ड पॉइंट पे आर्टिकल 25 के अंतर्गत हिंदुओं में केवल सिख, जैन और बौद्ध शामिल हैं। यहाँ पे देखिए आर्टिकल 25, 25 में साफ साफ लिखा हुआ है कि हिंदू का क्या मतलब है।
आपको थोड़ा सा नीचे आना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए हिंदूज, यहाँ पे देखिए Hindus shall be constitute as including a reference to persons professing the Sikh, Sikh के बारे में बोला, जैन के बारे में बोला और बुद्धिस्ट के बारे में बोला। सिख, जैन और बौद्ध, तो यही यहाँ पे लिखा हुआ है तीसरे पॉइंट में, सिख, जैन और बौद्ध, यानी ये पॉइंट सही लिखा है। पहला पॉइंट भी सही है। समझ आया? तो यहाँ पे सही बताना था, वन एंड थ्री हो जाएगा करेक्ट आंसर, बी ऑप्शन। आ जाइए नाइनटीन देखिए जल्दी से। उन्नीस में अनुच्छेद ट्वेंटी के बारे में पूछा है। आर्टिकल बीस के बारे में आप लोग पढ़ते रहते हैं कि ये दोहरी सजा से बचाव करता है। दोहरा दंड का मतलब है कि कोई पर्सन यदि एक ऑफेंस किया है, ठीक है, एक ऑफेंस किया है, क्राइम किया है, तो इस क्राइम के लिए उसको दो बार सज़ा नहीं मिलेगी, दो बार उसको पनिश नहीं किया जाएगा। आर्टिकल ट्वेंटी में आपको सब क्लॉज भी मिलेंगे, सब क्लॉज वन टू थ्री। तो आप सब क्लॉज थ्री में पढ़ेंगे तो वहाँ पे लिखा हुआ है कि किसी भी अपराध के आरोपी व्यक्ति को अपने खिलाफ गवाह बनाने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा। पहला पॉइंट बिल्कुल करेक्ट लिखा है जो आर्टिकल ट्वेंटी को रिप्रेजेंट कर रहा है। सेकंड पॉइंट है, इस आर्टिकल के अंतर्गत एक व्यक्ति एक ही क्राइम के लिए एक से अधिक बार अभियोजन यानी प्रोसिक्यूट और सजा से सजा नहीं दी जाएगी, मतलब यहाँ पे हम लोगों ने समझा था। समझ आया? तो ये भी पॉइंट ठीक है, यहाँ पे दोनों ठीक हो जाएगा। अच्छा एक पॉइंट और है, इस अनुच्छेद के अंतर्गत एक ऐसे व्यक्ति को जिसे गिरफ्तार किया गया है उसे वकील से परामर्श करने एवं स्वयं का बचाव करने का अधिकार है। बिल्कुल, अगर पुलिस गिरफ्तार करती है आपको तो पुलिस को कारण बताने पड़ेंगे ना कि आपने गिरफ्तार क्यों किया है। अगर पुलिस ने एफआईआर लिख ही ली है तो उस एफआईआर को क्वैश कौन कराएगा? क्वैश कराने के लिए तो आपको मुकदमा लड़ना ही पड़ेगा और मुकदमे के लिए वकील की ज़रूरत है। यहाँ आर्टिकल ट्वेंटी टू देखिए, ट्वेंटी टू में क्या है? Protection against arrest and detention in certain cases. No person who is arrested shall be detained in custody without being informed. सूचना करना ही पड़ेगा, आपको कारण बताना पड़ेगा यदि आपने गिरफ्तार किया है किसी को तो। और वकील वाली बात यहाँ पे लिखी है, a legal practitioner of his choice, वो अपनी पसंद का वकील भी कर सकता है। ठीक है, तो ये ट्वेंटी की बात नहीं है, ये ट्वेंटी टू की बात है। चलिए वापस क्वेश्चन पे। तो क्वेश्चन तो आर्टिकल ट्वेंटी के बारे में पूछा गया था, तो आंसर वन और टू हो जाएगा। ट्वेंटी किससे संबंधित है ये सीख लिया ना, एक ही क्राइम के लिए डबल पनिशमेंट नहीं मिलेगा। चलिए ट्वेंटी देखिए जल्दी से। आर्टिकल अठारह पूछा गया है। आर्टिकल अठारह हम लोग फैक्ट में क्या पढ़ते रहते हैं, उपाधियों का अंत पढ़ते हैं। उपाधि यानी टाइटल। पहला पॉइंट देखिए, राज्य के अधीन लाभ का कोई पद, लाभ का पद यानी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट धारण करने वाला विदेशी राष्ट्रपति अथवा किसी राज्य के राज्यपाल की सहमति के बिना किसी विदेशी राज्य से कोई उपाधि स्वीकार नहीं कर सकता। देखो ये सहमति वाली जो बात है वो राष्ट्रपति की चाहिए, न कि राज्यपाल की। ठीक है, तो यहाँ पर राज्यपाल एक्स्ट्रा लिख दिया इन्होंने, तो गलत हो गया ये पॉइंट। पॉइंट नंबर टू, यह राज्य को किसी को कोई उपाधि देने से प्रतिबंधित करता है, लेकिन ऐसा नहीं है, उन्होंने सभी को ऐड कर लिया, तो ऐसा तो नहीं है। सैन्य और अकादमिक विशिष्टता वाले अगर लोग होंगे तो राज्य इन्हें विशिष्ट उपाधि दे सकता है, टाइटल दे सकता है।
तो सभी के लिए लागू नहीं होता है, तो ये पॉइंट गलत है। यहाँ पे दोनों ही गलत है, ठीक, ना तो वन ना तो टू। ट्वेंटी वन देखिए, राज्य के नीति निर्देशक तत्व निम्नलिखित में से किस अधिनियम में निहित निर्देशों के साधन के रूप में मिलते हैं? क्वेश्चन का सीधा सा मतलब है कि कौन से एक्ट में डीपीएसपी के प्रोविज़न पहले भी शामिल थे। तो इस तरह के प्रोविज़न भारत सरकार अधिनियम 1935 में थे। आपको पता है डीपीएसपी में जो भी काम लिखे हुए हैं सरकारों को, राज्यों को, वो वेलफेयर के काम लिखे हुए हैं, ठीक है, कल्याणकारी कार्य लिखे हुए हैं। और एक किस तरह का वेलफेयर, सोशल वेलफेयर भी करना है और इकोनॉमिक वेलफेयर भी करना है, सामाजिक कल्याण भी करना है और आर्थिक रूप से भी मजबूत बनाना है। तो इस तरह के इंस्ट्रक्शंस ना ब्रिटिश सरकार द्वारा गवर्नर जनरल को दिए जाते थे और ये प्रोविज़न 1935 में था। और गवर्नर जनरल के साथ साथ ब्रिटिश उपनिवेश में राज्यपाल जो होते थे उनके पास भी इस तरीके के इंस्ट्रक्शंस रहते थे। तो करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए 22 कीजिए, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों पर विचार करें, ठीक है। और यहाँ पे अंत में पूछा क्या गया है, यहाँ पे बताना है कि उपरोक्त में से कौन सा नीति निर्देशक सिद्धांत नेचर में समाजवादी माना जाता है। देखिए सोशलिस्ट नेचर वाले जो डीपीएसपी थे, हम लोगों ने पिछले क्वेश्चन में डिस्कस किया था। हम लोगों ने गांधीयन प्रिंसिपल वाले जो डीपीएसपी थे उस पर भी डिस्कशन किया था। जैसे यहाँ पे एस सी एस टी का वेलफेयर वाले जो प्रोविजन डीपीएसपी में वो गांधीयन प्रिंसिपल थे। अगर ग्राम पंचायत की बात की जाए तो ये भी गांधीयन प्रिंसिपल था, जैसे हम लोगों ने आर्टिकल 40 में देखा था। गांधी जी कुटीर इंडस्ट्रीज़ की भी बात करते थे और इसके साथ साथ नशीले पेय, नशीले दवाओं का सेवन करने से भी गांधी जी मना करते थे। तो इस तरह के जो प्रोविज़न है वो गांधीयन प्रिंसिपल से थे। तो आपको डीपीएसपी में तीन कैटेगरी दिखती हैं, ठीक है, तीन कैटेगरी। पहली कैटेगरी है सोशलिस्ट, समाजवादी। दूसरी कैटेगरी है गांधीयन प्रिंसिपल वाले डीपीएसपी। और तीसरी कैटेगरी है उदार बौद्धिक, उदार बौद्धिक, ठीक है। तो कभी सोशलिस्ट पूछता है, कभी गांधीयन प्रिंसिपल वाले पूछ लेता है और कभी उदार बौद्धिक पूछ लेता है। तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं, पहला पॉइंट जो लिखा है इसके बारे में तो हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, समान न्याय और गरीबों को निःशुल्क विधिक सहायता उपलब्ध कराना। ये आर्टिकल 39 ए में पढ़ा था हम लोगों ने, जिसको 42 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1976 से जोड़ा गया था, फ्री लीगल एड। और इसके बारे में ये भी पढ़ा था कि ये समाजवादी प्रिंसिपल है, समाजवादी प्रिंसिपल है। क्लियर। चलिए बाकी पॉइंट देख लीजिए। बाकी पॉइंटों में सभी, मैं इसको जूम कर दे रहा हूँ थोड़ा। सेकंड पॉइंट है सभी कर्मकारों के लिए निर्वाह मजदूरी सुनिश्चित करना, ये भी समाजवादी प्रिंसिपल है, समाजवादी प्रिंसिपल है। थर्ड पॉइंट है आधुनिक और वैज्ञानिक तर्ज पर कृषि और पशुपालन को व्यवस्थित करना। हम लोगों ने एनिमल हस्बेंड्री के बारे में पढ़ा था, कृषि के बारे में पढ़ा था। ये आर्टिकल कौन सा है? ये आर्टिकल जल्दी से बताइए, 46 है कि 47 कि 48? ये 48 है।
तो जहाँ पे आधुनिक शब्द लिखा हो और वैज्ञानिक तर्ज लिखा हो, उससे आप समझ जाया कीजिए, ना तो ये समाजवादी है और ना ही ये गांधीयन प्रिंसिपल है, ये उदार बौद्धिक प्रिंसिपल है। ठीक है, उदार बौद्धिक प्रिंसिपल है। जो कि क्वेश्चन में हम लोगों को समाजवादी बताना था, तो ये ऑप्शन तो गलत हो जाएगा। चौथा पॉइंट है, स्वास्थ्य के लिए हानिकारक नशीले पेय एवं नशीली दवाओं का सेवन पर प्रतिबंध लगाना। ये गांधी जी बोलते ही रहते थे हमेशा, तो ये गांधीयन प्रिंसिपल है। ठीक है, तो आप ऐसे लिंक कर सकते हो। तो समाजवादी बताना था तो ये भी नहीं होगा। तो समाजवादी प्रिंसिपल हम लोगों ने ऑप्शन नंबर वन और ऑप्शन नंबर टू पढ़े हैं। क्लियर है, समझ आया? तो यहाँ पे वन और टू हो जाएगा करेक्ट आंसर। चलिए ट्वेंटी थ्री कीजिए। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो वो डीपीएसपी का ये चैप्टर ही है पूरा, तो यहाँ पे डीपीएसपी तो आप अच्छे से सीख जाएंगे। चलिए पहला स्टेटमेंट पढ़िए। पहला स्टेटमेंट बोल रहा है मौलिक अधिकारों के साथ निर्देशक तत्व संविधान के दर्शन को मूर्त रूप देता है। संविधान का दर्शन अगर आपको देखना है तो आपको प्रियम्बल देखना पड़ेगा, और प्रियम्बल में क्या लिखा हुआ है, हर तरह की लिबर्टी के बारे में वहाँ पर चर्चा की गई है, हर तरह के जस्टिस के बारे में वहाँ पर चर्चा की गई है। सुप्रीम कोर्ट द्वारा काफ़ी जजमेंटों में यह भी बताया गया है कि सरकारें जब भी कानून बनाए, अधिनियम बनाए, तो वो डीपीएसपी में जितनी बातें लिखी हैं या फिर प्रियम्बल में जितनी बातें लिखी हैं उन बातों का ध्यान रखे। आपको पता है डीपीएसपी से सरकारें सिटीजन्स को क्या देती हैं, वेलफेयर देना चाहती हैं, वेलफेयर देती हैं, इकोनॉमिक वेलफेयर और सोशल वेलफेयर। अगर सरकारें वेलफेयर नहीं करेंगी तो मौलिक अधिकार लेके क्या करोगे? इसलिए मौलिक अधिकार और डीपीएसपी ये साथ साथ चलने वाली चीज़ें हैं। ठीक है, तो पहला पॉइंट बिल्कुल करेक्ट है डीपीएसपी के बारे में, ये दोनों एक दूसरे के बिना अधूरे हैं। सेकेंड पॉइंट है डीपीएसपी लोगों के कल्याण हेतु कुछ उपाय करने के लिए सरकार पर दायित्व डालते हैं। तो ठीक है, ये पॉइंट भी बिल्कुल करेक्ट है कि डीपीएसपी ये चैलेंजेबल नहीं है, ठीक है, बाध्य योग्य नहीं है, लागू करने के लिए सरकारें बाध्य नहीं है। और मैं सरकारें बोल रहा हूँ, सरकारें का मतलब राज्य में जितनी भी सरकारें आ जाती हैं, यानी स्थानीय लेवल से, लोकल लेवल से सेंट्रल लेवल तक की सारी सरकारें राज्य के अंदर आती हैं, वो सभी आप लोग समझ गए हैं राज्य की परिभाषा में कौन कौन लोग आते हैं, कौन कौन सी संस्थाएं आती हैं। तीसरा पॉइंट पढ़िए, वे गैर निर्णायक हैं। यहाँ तक तो सही है, आपने पढ़ा कि ये चैलेंजेबल नहीं होते हैं, ये बिल्कुल करेक्ट है, यहाँ तक सही है। आगे पढ़िए, अतः न्यायालय किसी कानून की संवैधानिकता वैधता निर्धारित करने के लिए डीपीएसपी तत्वों का उपयोग नहीं कर सकती। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, सुप्रीम कोर्ट ने तो बार बार बोला है कि किसी भी कानून की वैलिडिटी चेक करने के लिए डीपीएसपी का यूज किया जा सकता है, ठीक है, किया जा सकता है। तो यहाँ पे आधा स्टेटमेंट सही है, आधा स्टेटमेंट गलत है, तो ये ओवरऑल गलत हो गया। चौथा पॉइंट देखिए, निदेशक तत्वों का नागरिकों के फंडामेंटल राइट के साथ सीधा टकराव होना संभव है।
बिल्कुल करेक्ट है। आपने आर्टिकल इकतीस से पिछले क्वेश्चन में पढ़ा ना, वहाँ पे क्या पढ़ा था कि इकतीस से भारी पड़ जाता है, किस किस से? चौदह और उन्नीस से। आर्टिकल इकतीस से में क्या था, यहाँ पर राज्यों को अधिकार दिया गया है अधिग्रहण करने के लिए। मैंने आपको एक ब्रिज का एग्जाम्पल दिया था, हाईवे का एग्जाम्पल दिया था कि हाईवे बनाने के दौरान यदि किसी किसान की ज़मीन उस हाईवे के अंदर आ रही है तो उस किसान की ज़मीन सरकारें अधिग्रहण कर सकती हैं, ठीक है, उसको मुआवजा देने के बाद। तो यहाँ पे वह किसान फंडामेंटल राइट का हवाला दे के मुकदमा नहीं लड़ सकता, क्योंकि सरकारों द्वारा जो हाईवे बनाने का काम हो रहा है उसका ऑब्जेक्टिव पब्लिक वेलफेयर है, और इस हाईवे बनाने से हज़ार लोगों का फ़ायदा हो रहा हो और किसी एक व्यक्ति के फंडामेंटल राइट का हनन हो रहा हो, वायलेशन हो रहा हो, तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। यही तो हमारा प्रोसेस बोलता है। हम किस प्रोसेस को फॉलो करते हैं? प्रोसीजर स्टेबलाइज बाय लॉ को फॉलो करते हैं। कानून की स्थापित प्रक्रिया को हम लोग फॉलो करते हैं। हम लोग ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ को फॉलो नहीं करते हैं, ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ को फॉलो नहीं करते हैं। इन दोनों में डिफरेंस हम लोगों ने सीखा था। ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ यानी विधि की उचित प्रक्रिया। ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ में यदि एक इंसान का नुकसान हो रहा है तो ये उसको एक्सेप्ट नहीं करेगा, due process of law accept नहीं करेगा, procedure stabilise by law accept कर लेगा। क्लियर है? तो यहाँ पर विधि की स्थापित प्रक्रिया का आप एग्जाम्पल यहाँ से स्पष्ट रूप से समझ सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर टकराव होना बिल्कुल संभव है, ये बिल्कुल करेक्ट पॉइंट है। यहाँ पे गलत बताना था तो गलत सी पॉइंट है, क्लियर, सी पॉइंट है। चलिए ट्वेंटी फोर में भी डीपीएसपी के बारे में बताना है, लेकिन ऐसे सिद्धांत बताना है जो उदार बौद्धिक सिद्धांत है। ठीक है, यानी यहाँ पे हम लोग को रिजेक्ट करना पड़ेगा गांधीयन प्रिंसिपल को और सोशलिस्टिक अप्रोच वाले जो डीपीएसपी हैं उनको। तो बहुत आसान है, एक आध पॉइंट ऐसा पकड़ लीजिए जो या तो गांधीयन प्रिंसिपल है या फिर सोशलिस्ट प्रिंसिपल है। तो यहाँ पर चौथा पॉइंट पकड़िए, सहकारी समिति, कोऑपरेटिव सोसाइटी की बातें हमेशा कौन करते थे? गांधी जी करते थे। ठीक है, गांधी जी। तो ये कौन सा प्रिंसिपल हुआ? ये गांधीयन प्रिंसिपल हुआ। तो चौथा ऑप्शन रिजेक्ट कर दीजिए, चौथा ऑप्शन यहाँ से रिजेक्ट कर दीजिए। तो ये कैंसिल हो गया, ये कैंसिल हो गया, ये कैंसिल हो गया, आंसर तो हम लोग को मिल गया एक से ही। ठीक है, बाकी देख ले रहे हैं। पहला पॉइंट है, छः वर्ष की आयु तक सभी बच्चों के लिए प्रारंभिक शिक्षा देखभाल की व्यवस्था और शिक्षा प्रदान करेगा। ये पता है आपको, ये आर्टिकल पैंतालीस है। क्लियर है? पैंतालीस में पहले क्या लिखा था? जो पहले लिखा था वो आजकल इक्कीस ए में दिखता है, फंडामेंटल राइट में दिखता है, फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन। इसको छियासीवें संविधान संशोधन से जोड़ा गया था 2002 से। तो ये उदार बौद्धिक सिद्धांत है, उदार बौद्धिक सिद्धांत है। सेकंड स्टेटमेंट, पर्यावरण की रक्षा, संरक्षण, वन, फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ की रक्षा करना है। तो पर्यावरण के प्रोटेक्शन की बात किस आर्टिकल में होती है बताएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। आर्टिकल 48 ए हम लोगों ने सीखा था, चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 से जोड़ा गया था। ठीक, तीसरा पॉइंट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, अक्सर पूछता रहता है, सेपरेटली पूछता रहता है, राज्य की लोक सेवाओं में न्यायपालिका को कार्यपालिका से पृथक करना। तो हमें जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव को सेपरेट करने की बात की है, तो यहाँ सेपरेशन वाली बात आर्टिकल 50 में है, सुपर इंपॉर्टेंट याद रखना, ठीक है, आर्टिकल 50। यहाँ पे डीपीएसपी तो सभी हैं, बस हम लोग को यहाँ पे बौद्धिक सिद्धांत देखना था। तो पर्यावरण की रक्षा संरक्षण भी ये बौद्धिक, ये उदार बौद्धिक है। सेपरेशन वाली बात जो है वो भी उदार बौद्धिक है, यानी पहला, दूसरा, तीसरा उदार बौद्धिक सिद्धांत है, ठीक, चौथा नहीं है, चौथा गांधीयन प्रिंसिपल है। तो आंसर हम लोगों ने यहाँ पे निकाल लिया था, ये हो गया, ठीक है। चलिए 25 देखिए, देखिए यहाँ पर भी आपका रिवाइज होता रहेगा अब डीपीएसपी, क्योंकि इतना हम लोग पढ़ चुके हैं। डीपीएसपी तत्वों पर विचार करना है और नीचे क्या लिखा है, उपरोक्त में से कौन सा निर्देश भारत के संविधान बयालीसवें संशोधन के माध्यम से सम्मिलित नहीं किया गया। देखो वही क्वेश्चन पूछ लिया ना जो हमने सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ा था कि सेपरेट करके भी पूछा जा सकता है कि कौन सा प्रोविजन 42 से जुड़ा है, कौन सा प्रोविजन 44 से जुड़ा है। लेकिन यहाँ पे बताना क्या है कि जो 42 से नहीं जुड़ा है वो बताना है। अमेंडमेंट किस किस आर्टिकल में हुए थे, हमने पहले क्वेश्चन में आपको एक टेबल बताई थी। 38 में प्रोविजन चेंज हुए थे, 39 में प्रोविजन चेंज हुए थे, 43 में हुआ, 45 में हुआ, 48 में हुआ। 38, 38 के नाम से कोई भी आर्टिकल नहीं है अब, 38 1 है और 38 2 है। 38 आर्टिकल को ना रीनंबर्ड किया गया था, इसलिए 38 आर्टिकल है ही नहीं। 38 के नाम से आपको क्या मिलेगा, 38 1 और 38 2। 39 में भी हम लोगों ने पढ़ा था, एक 39 है और एक 39 ए है जिसमें फ्री लीगल एड है। 43 में हम लोगों ने तीन आर्टिकल पढ़े थे, एक 43, एक 43 ए, एक 43 बी। और 45 में भी हम लोगों ने देखा था कि 45 को शिफ्ट कर दिया गया था 21 ए में। और 48 में क्या चेंज है, 48 तो है ही, साथ में 48 ए भी है। ये मोटी मोटी पिक्चर है एक, जिसमें सब क्लॉज लिखा हुआ है, जिसमें सब क्लॉज लिखा हुआ है या फिर कैपिटल में लिखा हुआ है, इसका मतलब है ये बाद में ऐड किए गए हैं। तो जल्दी से देखिए फटाफट, जो आसान है उसको पकड़ लीजिए। फिफ्थ पॉइंट को पकड़िए सबसे पहले तो, क्योंकि आसान है ना। छः वर्ष की कमाई बच्चों के लिए प्रारंभिक शिक्षा देखभाल शिक्षा का प्रावधान ये आर्टिकल 45 में लिखा है। और 45 में जो पहले लिखा था वो अब 21 ए में है। और फ्री और कंपलसरी एजुकेशन कब किया गया था, ये आपने अभी पढ़ा, छियासीवें संविधान संशोधन से 2002 में। और क्वेश्चन में क्या पूछा, बयालीसवें संविधान संशोधन से जो सम्मिलित नहीं किया गया, तो पांचवा पॉइंट तो करेक्ट हो गया क्योंकि ये छियासी से जोड़ा गया। तो यहाँ पे हम लोग पाँच को तो ऐड कर लेंगे, तो एक तो रिजेक्ट हो गया। यहाँ तक क्लियर है। एक छोटा सा करेक्शन कर लीजिए, यहाँ पे मैंने आपको गलत बता दिया। सेकंड पॉइंट में हम लोगों ने जो पढ़ा था चौबीसवें क्वेश्चन में, पर्यावरण की रक्षा, संरक्षण, वनों और वन्य जीवों की रक्षा करना, या एनवायरनमेंट की प्रोटेक्शन के बारे में बात हुई थी। आर्टिकल 48 में है, बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन ये जोड़ा गया था 42 से जोड़ा गया था, ठीक। सॉरी मैंने इसको 44 लिख दिया था, 42 76 से। क्लियर है। चलिए अब क्वेश्चन करिए।
चौथा पॉइंट पढ़िए, पर्यावरण की सुरक्षा, वनों एवं वन्य जीवों की सुरक्षा। ये आपने अभी देखा 48 ए है और ये का मतलब है कि ये किसी न किसी अमेंडमेंट के द्वारा जोड़ा गया है और इसको 42 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1976 से जोड़ा गया। लेकिन क्वेश्चन में तो वो बताना है जो 42 से नहीं जोड़ा गया, तो चौथे को भी हम लोग रिजेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन को भी रिजेक्ट कर दीजिए, तो डी ऑप्शन भी गया। चलिए इतना समझ में आया? बस यहाँ पे थोड़ा सा समय लगेगा। आपने 39 आर्टिकल को पढ़ा था, एक खुद 39 है और दूसरा 39 ए है, जो फ्री लीगल एड है, इसको 42 से जोड़ा गया था। लेकिन हम लोगों ने यह भी पढ़ा था कि आर्टिकल 39 अपने आप में एक आर्टिकल नहीं है, इसके बहुत सारे सब क्लॉज हैं, ए बी सी से लेके एफ तक, याद आ रहा, 39 एफ तक। और 39 एफ में बच्चों के हेल्दी डेवलपमेंट की बात की गई है, बच्चों के स्वास्थ्य विकास के लिए अवसरों को सुरक्षित करेगा राज्य। और हमने ये भी बताया था कि 39 एफ और 39 ए ये दोनों ही 42 से जोड़े गए थे, 42 से जोड़े गए थे। तो यहाँ पे जो पहला पॉइंट लिखा है, बच्चों के स्वस्थ विकास के लिए अवसरों को सुरक्षित करना, ये कौन सा आर्टिकल है? ये 39 एफ लिखा हुआ है, जिसको 42 से जोड़ा गया, 42 से जोड़ा गया। तो इसको भी रिजेक्ट कर देंगे क्योंकि क्वेश्चन में 42 से नहीं जोड़ने वाले पूछे हैं। सेकंड पॉइंट पढ़िए, आय, स्थिति, सुविधाओं और अवसरों में असमानताओं को कम करना। राज्य सरकार को ऐसा निर्देश है कि वो सभी नागरिकों की आय में असमानताओं को कम करेगी, उनकी स्थिति में असमानता को कम करेगी, अपॉर्चुनिटी जो मिल रही है, फैसिलिटीज़ जो मिल रही हैं वो इक्वल हों। तो इसको भी हम लोगों ने पढ़ा था। आर्टिकल 38 अब कोई आर्टिकल नहीं है, 38 वन है और 38 टू है, सब क्लॉज 2 है। तो ये सब क्लॉज 2 लिखा हुआ है, आर्टिकल 38 सब क्लॉज 2 ही सेकंड पॉइंट लिखा हुआ है। और सब क्लॉज में है, इसका मतलब है कि इसमें अमेंडमेंट हुआ ही होगा तभी ये ऐड हुआ। और इसको जोड़ा गया था चवालीसवें संविधान संशोधन से 1978 से। तो सेकंड पॉइंट करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन के हिसाब से। थर्ड पॉइंट है, उद्योगों में, इंडस्ट्रीज़ में, इंडस्ट्रीज़ का जो मैनेजमेंट है उसमें श्रमिकों की भागीदारी होना चाहिए। तो आप 43 आर्टिकल पढ़ते हैं, भूलना नहीं है, 43 खुद एक आर्टिकल है, 43 ए भी आर्टिकल है, 43 बी भी आर्टिकल है। तो इंडस्ट्रीज़ के मैनेजमेंट में श्रमिकों की भागीदारी ये 43 ए लिखा हुआ है और ये भी 42 से आया था, 42 1976 से आया था, तो इसको भी रिजेक्ट कर देंगे। तो आंसर कौन कौन से हैं? 2 और 5, जो बयालीसवें संविधान संशोधन से नहीं जोड़ा गया। करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। देखिए बहुत सारा कन्फ्यूजन हो गया होगा, इतने सारे कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुए हैं, मैं आपको यहाँ पे ब्रीफ में बता दे रहा हूँ। Thirty nine F, thirty nine A, forty three A, forty eight A, ये चार आर्टिकल जो हैं वो बयालीसवें संविधान संशोधन से जोड़े गए। ठीक है, अब याद रखना इसको।
और 38 सब क्लॉज टू ये 44 से जोड़ा गया। और 45 के बारे में आप लोग जानते ही हैं, शिक्षा कंपलसरी एजुकेशन, और अभी जो 45 में लिखा हुआ है वो ये लिखा हुआ है। तो ये 86 से हुआ था 2002 में। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, मैंने यहाँ पे भी लिख दिया है, तो आप आराम से देख लेना। ठीक, अब हो जाएगा ना? तो ठीक है, फिर इतनी प्रैक्टिस कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, मिलते हैं अगले वीडियो में।